कम्प्यूटर ग्यान A to Z की इस अनोकी कच्छा में आपका स्वागत है। मैं हूँ करीम, चलिए शुरू करते हैं आज का अध्यर। यूटूब के आज की सध्याय में हम सीखेंगे प्लेइलिस्ट बनाना तथा उसमें वीडियो डालना और साथ ही सीखेंगे प्लेइलिस्ट एडिट एवं डिलिट करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आये तो आप इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें तथा नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यूटूब के पार्ट 6 में हमने सीखा था कि इंड स्क्रीन एंड एंड नोटेस्टन का परियोग कैसे करें। आईए अब सीखते हैं प्लेइलिस्ट बराना तथा उसमें वीडियो डालना, प्लेइलिस्ट एडिट एवं डिलेट करना। यह देखिए यूटूब की साइट हमारी खुली हुई है, अब इसमें हम सबसे पहले साइन पर जाएंगे, यहाँ पर जो राइट साइड में बना हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर सजेशन में आ जाएगा कि आप किसमें करना चाहते हैं, हमने यहाँ पर अलड़ी पासवर डाल दिया, अब इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, और नेक्स्ट पर क्लिक करते ही यह देखिए हमारे पास हमारे यूटूब चैनल का आइकन यहाँ पर आ गया है अब हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद Creator Studio पर क्लिक कर देंगे अब उसके बाद हम वीडियो मैनेजर पर जाएंगे यहाँ पर और फिर प्लेइलिस्ट में यह देखिए अभी तक जो प्लेइलिस्ट हमने बनाई हुई है हमारी चैनल पर चार प्लेइलिस्ट बनी हुई है अब यदि आप चाहते हैं कि और प्लेइलिस्ट बनाना तो यहाँ पर देखिए राइट साइड में यह आप सना गया है न्यू प्लेइलिस्ट का अब हम यहाँ पर एक नई प्लेइलिस्ट का उधार देकर समझा रहा है आपको तो इसके लिए हम यहाँ पर न्यू प्लेइलिस्ट पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्लेइलिस्ट टाइटल मानगे यहाँ पर हम प्लेइलिस्ट का बना देते है को रल ड्रा इन हंदी ट्यूटोरियोऊस अब इसमें हम क्लिक कर देंग으니까 यह देखें यह कोरल ड्रा इन हंदी ट्यूटोरियोऊस का बन गया है अब यहाँ पर लिखा खुया है देर आ नो वीडियोज इन इस प्लेइलिस्ट एट अभी तक इसमें कोई भी वीडियो नहीं है और अब आप इसमें कोई वीडियो डालना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ edit पर क्लिक करें edit पर क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन इस तरह के से दिखाए देगी अब इसमें वीडियो एड़ करने के लिए यहां राइट साइड में नीचे एड़ वीडियो लिखा हुआ है इस पे हम क्लिक करेंगे इस पे क्लिक करते ही एड़ वीडियो टूपले लिस्ट का एक डालोग बॉक्स आ जाएगा अब आप इसमें टी आपशन दे रहा है इसमें आपको वीडियो सर्च यो आरियल यूटूब वीडियो इसका म जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप के चैनल पर जितनी वीडियो पड़ी होई है वो सब यहाँ पर आ जाएगी अब आप इसमें से जो भी वीडियो डालना चाहिए उस पर क्लिक करके सेलेट करते जाए जैसे मालिया इसमें हम यह पार्ट फाइफ हाउ टू मेक थ दालना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे अब एक बात का यहाँ पर ध्यान रखें जैसे यहाँ पर पार्ट फाइफ है फिर पार्ट शिक्स उपर है और आप इसे आर्डर में सेलेक्ट करके डालना चाहते हैं कि हमारे प्लेलिस्ट में पहले पार्ट फाइफ आए उस उसके बाद फिर इस पे क्लिक करेंगे और ऐसे और वीडियो आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं अगर आप इसे डिसलेट करना चाहते हैं तो इस पर अगें फिर से डिसलेट करते चाहेंगे तो यह हटता जाएगा यह देखिए अब सीरियल वाइज आप चाहते हैं तो डाल सकते हैं तो उसके लिए हम यहाँ से part 4 से डालते हैं इसको select किया फिर part 5 फिर part 6 उसके बाद हम add videos पर click कर देंगे यह देखे अब यहाँ पर coral draw in Hindi Tutorials जो हमने playlist बनाई थी उसके अंदर में अब देखिए serial wise एक दो तीन serial wise आ गया, part 4 पहले आया part 5, part 6 यह आने के बाद अब यदि आप इन वीडियो को उपर नीचे करना चाहते हैं इनलब यह वाली वीडियो टॉप पर करना चाहते हैं या इसको बॉटम पर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर जाएंगे right पर एकदम corner पर तो यहाँ पर more option आ जाता है इस पर जैसे ही click करेंगे तो तमाम option आ जाते हैं move to top, move to bottom यह कर सकते हैं इसी तरीकी से आप इस वीडियो की चाहते हैं कि उपर चिली जाए तो यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर भी वही option आता है move to bottom, move to top जैसे करना चाहें तो आप आसानी से कर सकते हैं जैसे आप move to top चाहते हैं इसको तो click करेंगे तो देखिए part 6 उपर आ गया अब इसको move to bottom करना चाहते हैं तो यहाँ पर आने के बाद इस पर click करके move to bottom कर देंगे सबसे नीचे चली आए यह हो गया इसके बाद यदि आप coral draw जो यह लिखा हुआ है इसमें title में कोई changing करना चाहते हैं तो आप करने के लिए जैसे इस पर जाएंगे mouse लेकर या cursor तो अपने आप देखी यहाँ पर एक pen के रूप में एक icon आ गया इस पर click करेंगे तो आप इसमें कुछ भी change कर सकते हैं जहाँ पर जो भी चाहें यह कर सकते हैं अगर नहीं तो बाहर click कर दें इसी तरीके से यदि आप इसे delete करना चाहते हैं तो यह delete भी कर सकते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आपको right पर यह more option आया यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर देखिए यह आप सना जाता है delete playlist का इस पर जैसे ही click कर देंगे तो यह playlist delete हो जाएगी अब वापस अगर हम अभी delete यहाँ पर नहीं करेंगे अब वापस हम video manager पर आएगे तो उसके लिए just उपर यहाँ पर देखिए video manager का option है इस पर हम click कर देंगे और जैसे ही click करेंगे तो यह video manager का पूरा खुल जाएगा जो जो video अभी तक हमारे channel पर पड़ी हुई है यह सब आ जाएगी serial wise यह देख सकते हैं आप अब इसमें माल या playlist में आप फिर जाएंगे तो यहाँ playlist नीचे वीडियो के है इस पर click कर देंगे अब जैसे यह playlist पर click किया हमने तो देखिए अभी तक हमारे पास playlist चार थी पड़ी हुई है अब हम चाहते हैं कि इस को delete करना इस playlist को तो उसके लिए आप यहाँ edit पर click करें edit पर click करने के बाद यहाँ देखिए इस तरीकी की screen आ जाएगी अब इसमें आगर आप सिर्फ video delete करना चाहते हैं तो यहाँ पर आके यह क्लिक करेंगे और remove from kolodra in hindi tutors जैसे part 4 इसमें हटाना चाहते हैं इस पर हम क्लिक कर देंगे यह देखिए हटेंगे ऐसे सभी को आप हटा सकते हैं तो अब अगर आप चाहते हैं कि यह playlist पूरी edit हो जाए तो उसके लिए आपको यह edit पर क्लिक करना होगा edit पर क्लिक करने के बाद फिर वईसे screen आ जाएगी और यहाँ आपको क्लिक करके delete playlist पर क्लिक कर देंगे अब यहाँ पर confirmation का एक dialogue box आ जाएगा कि are you sure you want to delete coral driving in the tutorials तो उसके बाद yes अगर करना चाहते हैं यह working होना शुरू हो गई यह देखे इस तरीके से हमारे playlist delete हो गई अब हम इसको देखना चाहते हैं कि हमारे पर playlist कितनी बची है तो यहाँ फिर से हम क्लिक करते है आइकन पर आइकन पर क्लिक करने के बाद creator studio creator studio पर क्लिक करने के बाद आपको वीडियो मैनेजर पर जाना होगा वीडियो मैनेजर से फिल प्लेइलिस्ट पर यह देखे अब यहाँ पर playlist चार बच रही है बागी जो हमने अभी बनाया था वो delete हो गई YouTube के आज की सद्धाय में हमने सीखा playlist बनाना तथा उसमें वीडियो डालना फिर लिस्ट एडिट एम डिलिट करना अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो आप इसे लाइक करें अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें तथा नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें